क्या आप student हो, job करते हो, या फिर आपका कोई business है, और क्या आपका कोई competitor है, जो आपको हमेशा दिक्कत ही देता रहता है, तो अगर आपके life में कोई ऐसा competitor है, जिसके विसे आपके life काफी मुश्किल हो गई है, तो ये law आपके लिए बहुत important है, तो guys welcome back to my channel, आज हम बात करने वाले हैं, एक ऐसे law के बारे में, जो आपके life को totally change कर देगा, law का नाम है, crush your enemies, 15th law है from 48 laws of power, Robert Ginn की काफी famous book है, उसकी 15th law के बारे में बात कर रहे है, crush your enemies, अपने enemy को, अपने दुश्मन को, आपका competitor भी आपका दुश्मन होता है, उसको पूल रूप से खतम कर देना, पता ह क्या होता है, अगर आपका कोई दुश्मन है, और अगर आप उसको पूल रूप से खतम नहीं करते हैं, उसको आफ अर्टीडली हराते होना, तो high chances होते हैं, कि वो दुश्मन रिगेन करेगा अपनी power को और वापिस आएगा, और उस वक्त आपकी क्या हलत होगी, आप सोच भी नहीं सकते हैं, चलिए इस चीजों को सबस्ते हैं, कोछ एल लाइफ एक्साम्पल के थूरू, मान के चलते हैं, आपना एक IT स्टार्ट अप के बहुत बड़े आपने कोई एक ऐसी इनुवेटिव टेकनोलोजी मार्केट के अंदर इंट्रोड्यूस करी, जिससे पूरी म मार्केट नर्डिसर्प्ट होने वाली है, और शुरू भी हो गया, लेकिन वहीं पर आपका कोई एक पहले से उस मार्केट के अंदर हो पहले से मार्केट के अंदर है तो उसके बस कश्टूमर बेज जादा होगा, वो क्या तरह है, वो आपकी जो टेक्नोलोजी है, उसको ए आपकी इनुविटिव टेकनोलोजी ही आउटडेटिड हो जाए, तो ऐसे में अस सिर्फ यहां से काम नहीं चलने वाला, अब आपको न अपनी मार्केटिंग स्ट्रेटिजी को भी तना श्रॉंग करना पड़ेगा, दुनिया को बताना पड़ेगा, दिखाना पड़ेगा, कि ये बड़े स्टार्टप ने, या सौरी, स्टार्टप तो आप हो, ये बड़े टेक जाइंट ने आपकी टेकनोलोजी को कॉपी किया है, और आप इनुविटिव हो, आप उस फिल्ड के अंदर बैटर कर रहे हो, आपकी रिसर्च ए निवल्पेट टीम ने तना अच्छा के साथ, आज कल तो विडिया में वैसे भी मेड इन इंडिया, इंडियन का कंसेप्ट बढ़ा चलता है, कि कोई चीज इंडियन है, इंडियन ब्रैंड है, तो ऐसे केस में आपको इस इमोशनल सेंटिमेंट का भी फाइदा उठाना पड़ेगा, ताकि लोगों को लगे कि य लीगन लूटिस के सारे आप रहे, तो आप नई जीजबाऊगे, आपको वो खतम कर देगा, तो इस लॉक के अंदर हम पड़ी ये रहे हैं कि कैसे मुझे अपने एनिमी को हराना है, उसको सिर्फ चोटा मोटा हराना नहीं है, उसको बिल्कुल आउट कर दे रहा है, उसको बिल्कुल जमीन पे गिरा दे रहा है, अब बात करके चलते हैं, एक काफी इंपोर्टेंट रियर लाइफ इस्टोरी के बारे में, काफी पुराने जमाने के स्टोरी है, आपने जूलियस सीजर का नाम सुना होका, नई सुना तो स्टोरी सुन लो, सर्च करना गूगल पे ज ना कि सिर्फ हराया, उसकी जो सपोर्टर्स थे ना, पॉंपे के, उनको भी अपनी साइड कर लिया, उसकी आर्मी को भी अपनी साइड कर लिया, अब जब जूलियस सीजर ने ऐसा किया, तो जो पॉंपे दाना वो बिल्कुल आसहाय हो गया, तो सिर्फ हराना नहीं है सामने वाले को अपने एनलीवे को इस तरीके से क्रस्ट कर देना है कि वह दोवारा उठ भी ना सकते आप क्यागी इस इस टीव जॉब्स का नाम तो सबने सुना होगा आप जितने भी लोग इस वीडियो को देखे हैं सबने स्टी जॉब्स का नाम सुना है अगर आपने स्टीव या कुछ भी खराब होता है हम परिशाम हो जाते हम बहुत स्ट्रिस के इंदर चले जाते हैं उनकी बायोग्राफी देखिए वह उस लेवल पर डिप्रेशन में नहीं गए उन्होंने इसको एजन अपॉर्चुनिटी लिए जब उनको एपल से निकाला तो उन्होंने नेक् सबसे पहली जरूरी चीज़ा है कि उनको एपल वापस वापस लाया गया उसके बाद सब लोग इस्टी जॉप का नाम सुनते हैं आपल को रिलेट करते हैं और इस्टीर जॉब्स से पूरे मार्किट के अंदर अपने कंपटिशन को इस तरीकि से खतम घ्रिए नहीं टेक्नोलोजी लांकर मार्किट कहां कि अंदर किसी को भी टिक नहीं को नहीं कौने आज की डियर के पास Samsung का फोन और सेंसंग का फोन और उसका ॥ान और नॉर्म प्रविन आईफोन की ज़्यादा है सैंसंग के इंदर फीचर पेशा थोड़े जादा है बट इजद आईफोन की ज़्यादा है तो अपने competition को न इस तरीके से समझो कि वो कभी भी आपके बराबरी करी ना पाएं आपके बराबर कभी उठी ना पाएं market के अंदर एक HTC का नाम काफी चलता था, honor का नाम काफी चलता था market में, blackberry का नाम काफी चलता था business class में हर business man के पास blackberry का फोन होता था, लेकिन apple में stage option इस तरीके से strategy से सब को खतम किया ना, आज ना कोई honor यूज करता है, ना कोई HTC और ना ही कोई blackberry, अगर आपका कोई known में blackberry यूज करता है तो मेरे को कमेंटर में जरूर बताना है कि आज की date में भी क्या blackberry यूज हो रहा है, मेर उसके पास दिखेगा क्या iPhone, यह उती है strategy अपने competition को बिलकुल खतम करने की वह आपके बराबरी करी ना सके, आपके बराबर उठीना सके, OnePlus ने बड़ी कोशिश करी थी, कि मैं Apple जैसा हूं, Apple जैसा हूं, बट कहां है, वो market में नहीं जा रहा है ना, उस level पे, Apple के बराबरी कर ही नहीं पा रहा है, अगर आपका कोई दोस्त, iPhone ने, अगर आपका कोई दोस्त, OnePlus यूज़ करता है, तो आप उससे पीचर के बारे में पुछे वह पते क्या बोलेगा, यह Apple जैसा है, बट क्या कभी किसी Apple वाले युको बंदे को सुना है, बोलते हूं, कि मेरा phone plus जैसा है, ने, यह होती है, पावर, यह होती है पावर अपने मार्किट के अंदर नाइवल्स को क्रस्ट करने की, ताकि वह आपकी बराबरी ही ना कर सकते, बॉलेवर्ड के अंदर भी ऐसी स्टोरी है, अबीर खान का नाम आप लोगों ने सुना होगा, अमीर खान ने लगान मूवी बनाई थी, वो मूवी इतने हिट होई और लोगों को दिखा दे कि उनके अंदर कितना जादा पोटेंशल है, उसके बाद उन्होंने प्रड़क्शन कंपनी में उन्होंने दंगल मूवी बनाई, और स्टोरी टेलिंग को इस तरीके से रखाना कि लोग है आज भी लोग अम हमेशा ही जीटता है, कभी-कभी तो हार रहा है, लेकिन उस हार से आप क्या सीख रहे हो, यह बहुत होता है, अमिर खान ने जिंदगी में सेटबेक्स लिए थोड़े से, लेकिन इतनी भी नहीं लिए जितने बाखी स्टार्स लिए, अगर आप कंपरिसन करोगे, आज गू आपको साबित करना होता है, अपने कंपिटीटर को दिखाना होता है, कि भाई, तु मेरे बरावर नहीं आसा है, उसको इस लेवल पर जाके हराओ, उस देखो, दो तरी के होते हैं, एक होता है, अपने एनिमी को मारो, जो पुरानी जवाने में तो चलो एक पर मान भी सकते ह होता है राजा माराजा की टाइम पर, आज के जवाने पर अगर आपके सी के साथ ऐसे कुछ करोगे तो आपके पर legal cases हो जाएंगे, तो एज की डेट में आज की example को लेके चलू कि आपको इनों को कैसे एपलाई करना है, कैसे अनिमी को करना है, तो आपको अपने आपको उस लेवल पर बना लेना है कि आपका एंइमी आपके बराबर पहुंच ही न भी उसको इतना आसाहाए बनादो कि वो आपके लेवल पर आ ही सखें एम अतुरी थी नहीं चीट युद्षा पर नहीं पारा रहा है competition तो हर जगा होता है अपने competitor को कभी-कभी हराना भी परता है हर race को जीतने का सिर्फ यही तरीका नहीं होता है कि आप तेज़ भागो कभी-कभी अपने competitor को भी गिराना परता है नहीं गिराओगे तो एक दिन वो इतनी strength बना लेगा कि वो आपको overcome कर जाएगा लाश्ट एक्जामपल पर आता हूं Michael Jordan Michael Jordan का नाम भी आप लोगोंने सुना होगा Michael Jordan Jordan के shoes आते हैं कितने famous हो गए है वो Nike के वज़े यह बुलो Nike उनके वज़ेसे famous होगी है Michael Jordan के मैं स्टोरी पढ़ रहा था एक जगा मैंने पतर क्या देगा मैंने क्या पढ़ा माइकल जॉर्डन जब जाते थे ना पापर जाते थे फील्ड पे लड़ाई गरने नी जाते थे वो पीसीज आफ बास्केट बॉल्के में जाते थे गार्ट वो उनकी लिए एक फील्ड ग्राउंड था वो जब वहाँ पर जाते थे नो तो सिर्फ जीतने के लिए नहीं था वो अपने जो भी competitor ना उनके मनोबल को तोड़ देते थे उनकी तरफ इस तरीके से looks देते थे अपने skill को इस तरीके से present करते थे कि सामने वाला जो competitor थो ना वो पहले ही डर जाता था यार ये तो Michael Jordan इनको हराना दो बहुत ये mentality जब आप लोगों के सामने create कर दोगे ना तो आप अपने आप ही winning situation के अंदर जाना शुरू कर दोगे देखो यार आगी थोड़ी तेर पहली समझाए खुद का skill भी बढ़ाना है और अपने competitor को mentally physically तो आप हाम नहीं कर सकते mentally हाम ऐसा करो कि वो आप से जीतने की उमीद भी ना लगा सकते यही इस law के अंदर लिखा है यही पूरी story थी इस law की I hope आपको यह law बहुत अच्छा लगा होगा आपको इसके अंदर काफी कुछ सीखने को मिला होगा अगर आप यह इसीजे follow नहीं करते दिन मत करो मैं किसी को advice नहीं करता कि इनको follow करो लेकिन अधर कोई आपके साथ follow कर रहा है तो आप उसको timely analyze करो और उसको उसका answer दो ताकि आप अपनी life के अंदर सुकून से जीसे अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी है और जाओ यार दुबारा मेरे चैनल पर आना बे मत क्योंकि आदर आपको जिंदिगी में कुछ नहीं बढ़ना है नहीं करता है तो मैं नहीं आपके help करना चाहता और आपको क्यों टाइम वेस्ट करो यार मेरी वीडियो देखे कुछ और देखो entertainment देखो comedy देखो गाने सुनो बट यहां पर अदर आप आयो इस वीडियो के अंदर वेरे चैनल पर तो अपनी लाइफ का अधर परपस ग्रोथ है तो ही आना अधर वाइस लीवर्ड देट्स आल पर देखे